देवउठनी एकादशी पर ये उपाय किए जा सकते हैं। दोस्तों, सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र पूजा स्थल को साफ करके गंगाजल से छिड़क दें। भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर को साफ आसन पर रखें। भगवान विष्णु को जल से अभिषेक करें और घी का दीपक जलाएं। उन्हें पीले रंग के फूल चढ़ाएं, पीली मिठाई और तुलसी दल का भोग लगाएं। भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप करें। तुलसी के पौधे पर गन्ने का रस चढ़ाएं और उसके सामने देसी घी का दीपक जलाएं और परिवार के साथ आरती करें। इससे आपके घर में लक्ष्मी माँ की कृपा सदैव बनी रहे। लक्ष्मी माँ आपसे प्रसन्न रहे। इस दिन आप नई झाड़ू खरीद कर लाएं और शाम के समय देवउठनी एकादशी की रात्रि को जब आप पूजन करेंगे तो माँ लक्ष्मी और विष्णु भगवान के समक्ष तो इस झाड़ू को एक लाल वस्त्र के नीचे रख दें। इसमें थोड़ा सा कुमकुम, थोड़ा सा चावल और थोड़ी सी हल्दी लगा दें और एक पुष्प रख दें। फिर एक रुपए का सिक्का भी रख दें उस पर। दोस्तों, अगर आपके घर में चांदी का सिक्का है तो वो भी आप वहां पे रख सकते हैं। तो इस सिक्के को आप झाड़ू के नीचे चुपके से छिपा दें। याद रहे कि जब आप ये कार्य कर रहे हैं तो कोई आपको ना देखे, कोई घर का सदस्य भी ना देखे। फिर आप ओम महालक्ष्मी नमः का जो मंत्र है उसका जाप करें और नेक्स्ट डे सूर्य उदय होने से पहले सिक्के को ले जाकर धन रखने वाली जगह पर रख दीजिएगा। अगर आप अपने दुश्मनों से परेशान हैं या आपके दुश्मन आपका पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं, कुछ लाल मिर्च देवउठनी एकादशी के दिन झाड़ू के नीचे छिपा दें और अगले दिन आपके जो भी शत्रु हैं, जिस पर आपको संदेह है, उस व्यक्ति का नाम लेकर बाहर फेंक दें। आपके घर से तंत्र मंत्र की या जादू टोने की, नजर दोष की जो सारी परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में धन आता रहे और लक्ष्मी माता की कृपा आप पर सदैव बनी रहे तो थोड़ी सी साबुत धनिया झाड़ू के नीचे छिपा दें और अगले दिन इस धनिये को लाल वस्त्र में लपेटकर तिजोरी में रख दें। अगर किसी का विवाह नहीं हो पा रहा है, आप साबुत हल्दी की एक गांठ ले लें तो उसे झाड़ू के नीचे छिपा दीजिएगा। अगले दिन इस, आप इस गांठ को पीले धागे में लपेटकर अपने गले में पहन लें या कलाई पर बांध लीजिएगा। विश्वास कीजिए आपकी शादी पक्की हो जाएगी। फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें कि देवउठनी एकादशी के दिन आपको दिन में नहीं सोना चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु की भक्ति में जितना आप समर्पित हो सके, जितना लीन रह सके, उतना आपको पूजा पाठ करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप बड़े लोगों की सहायता करते हैं, उनकी सेवा करते हैं, गरीबों की सहायता करते हैं, तो ऐसा करने से भगवान विष्णु लक्ष्मी माँ आपसे अति प्रसन्न होंगी। इसीलिए बुजुर्गों का अपमान या जरूरतमंदों का अपमान या जो फिजिकली अनफिट हैं उनका अपमान नहीं करना चाहिए। देवउठनी एकादशी दोस्तों, आपको लहसुन प्याज भी नहीं खाना चाहिए। ये दोनों तामसिक भोजन के रूप में ही माने जाते हैं। यदि आपने व्रत रखा है तो इस दिन लहसुन प्याज का सेवन बिल्कुल भी ना करें।